Hello friends, welcome to my channel the life. तो आज हम देखेंगे नाइजीरिया में मिले एक और नए कोरोना वायरस के स्ट्रेन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल ठीक सुना, अब नाइजीरिया में भी मिल गया है कोरोना वायरस का एक और नया वेरिएंट यानी कि स्ट्रेन, जिससे पूरी दुनिया दहशत में पड़ गई है। आइए देखते हैं इनके बारे में, लेकिन उसके पहले आप प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरी सारी अपकमिंग वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। तो आइए फ्रेंड्स, बिना वक्त बर्बाद किए चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, ये है कोविड न्यू स्ट्रेन जो कि पैदा हुआ है नैरोबी से। नैरोबी एक शहर है यानी कि सिटी, जो कि नाइजीरिया से लगभग साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर की दूरी पर बसी है। तो आइए दोस्तों, जाते हैं इसकी और गहराई में। ब्रिटेन और दक्षिणी अफ्रीका के बाद अब अफ्रीकी देश नाइजीरिया में कोरोना वायरस का एक और नया स्ट्रेन पाया गया है। गुरुवार को अफ्रीका के शीर्ष सार्वजनिक स्वास्थ्य अधिकारी ने बताया कि कोरोना का यह नया स्ट्रेन नाइजीरिया के लोगों में पाया गया है। इस स्ट्रेन को लेकर अधिक जानकारी जुटाने के लिए सारे वैज्ञानिक की एक टीम जांच कर रही है। बुधवार को ही ब्रिटेन में दक्षिण अफ्रीका से आए दो यात्रियों में कोरोना का एक नया स्ट्रेन मिला था। इस नए स्ट्रेन को ब्रिटिश स्वास्थ्य मंत्री ने सत्तर फीसदी और संक्रामक बताया था। ब्रिटेन और दक्षिणी अफ्रीका से मिले हुए कोरोना वेरिएंट से यह काफ़ी अलग है। Africa Centre for Disease Control and Prevention के प्रमुख जॉन नेकोंगसोंग ने नाइजीरिया के इस नए स्ट्रेन के बारे में कहा कि ये यूके और दक्षिण अफ्रीका से एक अलग प्रकृति का है। इस स्ट्रेन की जांच नाइजीरिया सीडीसी और Africa Centre of Excellence for Genomics of Infectious Disease के वैज्ञानिक कर रहे हैं। उन्होंने वायरस के इस प्रकृति की जांच के लिए और समय की मांग की है। नए स्ट्रेन को P six eight one H variant नाम दिया गया है। डॉक्टर नेकेंगसोंग ने बताया कि टीकों पर नाइजीरियाई वेरिएंट का संभावित प्रभाव अभी तक स्पष्ट नहीं हुआ है। एक प्रारंभिक रिपोर्ट ने कहा गया है कि 3 अगस्त और 9 अक्टूबर के बीच दक्षिणी ओसुन राज्य में लागोस के उत्तर में 100 मील की दूरी पर एकत्र किए गए दो रोगियों के नमूनों में कोरोना वायरस का यह नाइजीरियाई वेरिएंट पाया गया था। कोरोना वायरस के इस वेरिएंट को नाइजीरियाई शासन ने P six eight one H ऐसा नाम दिया गया है। अफ्रीकी सीडीसी ने बुलाई आपातकाल की बैठक। बताया जा रहा है कि कोरोना वायरस का यह नया स्ट्रेन दो या तीन जेनेटिक सीक्वेंस पर आधारित है। पिछले हफ्ते के अंत में दक्षिण अफ्रीका में कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर अलर्ट भी जारी किया था। पूरे महाद्वीप में संक्रमण की बढ़ती रफ्तार को देखने के बाद अफ्रीकी सीडीसी ने आपातकालीन बैठक भी बुलाई थी। इस बैठक में कोरोना के नए स्ट्रेन के अलावा महाद्वीप में वैक्सीन की आपूर्ति को लेकर चर्चा की गई थी। सो गाइज, ये थी हमारी आज की वीडियो कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन के अपडेट के बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरी सारी अपकमिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हम उम्मीद करते हैं आपको ज़रूर नई जानकारी मिली होगी। यदि आपके पास भी कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन के अपडेट से संबंधित जानकारी मौजूद है तो आप नीचे कमेंट करके हमारे साथ साझा कर सकते हैं। तो मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसी ही किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए bye bye and stay safe.